दोस्तो दूद मनुष्य के जीवन में सबसे महतुपूर्ण आहर माना जाता है क्योंकि पैदा होते से ही जो सबसे पहले हमारे शरीर में भोजन के रूप में जाता है वो दूद ही होता है दूद एक एनिमल प्रोडक्ट है जो कि हमें जीवीद पशू के जरिये प्राप्त होता है और वो सभी चीज़े जो हमें किसी जीवीद प्रानी के जरिये मिलती है उनमें कई तरह के हॉर्मोन्स, एमिनो एसिड्स और एंजाइम्स की मातरा अधिक होती है जिसकी वज़े से इन्हें सही चीजों के साथ सही समय पर खाना बहुत जरूरी होता है क्योंकि भोजन में फर्मेंटेट चीजों और पशूर से मिलने वाले प्रोडक्ट्स की केमिकल रियक्शन करने की टेंडेंसी बहुत ज़ादा होती है दूद अपने आप में एक संपूर्ण आहर के बराबर होता है और इंसान के लिए ऐसे कई जरूरी पोशक्तत्व है जो हमें केवल दूद से ही भरपूर मातरा में मिल सकते हैं इसलिए कहा जाता है कि जो लोग रोजाना दूद नहीं पीते उन्हें 40 की उम्र के बाद कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है और बढ़ती उम्र के बच्चों को दूद अवश्य पीना चाहिए लेकिन दूद का शरीर पर सही तरह से असर हो इसके लिए दूद पीने से जुड़े हुए नियम पता होना जरूरी है कई लोगों को दूद पीने के बाद भी शरीर पर इसका पूरी तरह असर नहीं होता और कुछ लोगों को तो दूद ठीक तरह से पच्टा ही नहीं ऐसी बहुत से चीजे हैं जिनका सेवन दूद पीने से पहले और बाद में अगर किया जाए तो होने वाले केमिकल रियक्शन का असर हमारे शरीर के लिए बेहध हानी कारग भी हो सकता है और ऐसी कई बिमारिया भी हैं जिनके होने का कारण दूद का गलत समय पर गलत चीजों के साथ सेवन करना ही माना जाता है पेट, पाचन, पेशाब और तवचा के रोग सबसे ज़ादा दूद का गलत तरह से सेवन करने पर ही होते हैं इसलिए जितना जरूरी हमारे लिए दूद पीना है उससे कई ज़ादा जरूरी इससे जुड़े नियम भी है सही तरीके से अगर दूद पिया जाए तो केवल एक मातर दूद ही शरीर में सभी पोशक तत्वों की कमी को पूरा करके व्यक्ति को लंबी उम्र तक निरोगी और ताकतवर बनाए रखने के लिए काफी होता है आज किस वीडियो में हम बात करेंगे दूद का जादा से जादा लाब उठाने के लिए इसका किस समय पर और कैसे सेवन करना चाहिए किन-किन चीजों के साथ दूद का सेवन नहीं करना चाहिए अलग-अलग बिमारियों में दूद को दवाई की तरह इस्तमाल कैसे किया जा सकता है और अगर दूद सूट नहीं होता या दूद पच्चता नहीं तो इसे पचाने के लिए क्या करें सबसे पहले बात करते हैं दूद कब-कब नहीं पीना चाहिए खाना खाने के बाद दूद अपने आप में एक संपून आहर होता है इसलिए भोजन के तुरन बाद दूद पीना दूबारा भोजन कर लेने के बराबर माना जाता है क्योंकि दूद को पचने में काफी समय लगता है और भोजन के बाद अगर दूद पीलिया जाए तो इससे शरीर भारी होने लगता है पेट जादा भरा हुआ महसूस होता है और भोजन पचने की प्रक्रिया धीमी पड़ जाती है यदि भोजन के तुरंद बाद दूद पीना ही हो तो भोजन और दूद दोनों की मातरा आधी-ाधी कर लें उधरन के लिए अगर आप तीन चपाती और एक ग्लास दूद पीना चाहते हैं तो इस स्थिती में चपाती की मातरा को डेड़ कर दें और दूद भी केवल आदा ग्लास पीए केवल ऐसा करने से ही भोजन टीक तरह से पच पाएगा लेकिन इस से भी बहतर तरीका ये है कि भोजन करने और दूद पीने के बीच में कम से कम दो गंटे का अंतराल जरूर रखें खटे फल और नमकीन दूद पीने के बाद या दूद पीने के पहले खटी चीजे जैसे कि निम्बू, अचार, चटनी आदी का सेवन कभी न करें और साथी नमकीन मसालेदार चटपटे स्नैक्स आदी को दूद पीने से पहले या बाद में अवाइट करें दूद का इन सभी चीजों के साथ मेल नहीं बनता और अगर शरीर में जाकर ये आपस में मिलते हैं तो केमिकल कंपाउंट अलग होने की वज़े से पेट में गडबढ होने की समभावना बहुत ज़ादा बढ़ जाती है पेट से आवाज आना, खाना न पचना, गैस, एसिडिटी, पेट फुलना, ब्लोटिंग और पेट दर्ट जैसी समस्या दूद के साथ खटी चीजे और नमकिन चीजों का सेवन करने की वज़े से हो सकती है प्यास और बेगन दूद का केमिकल कमपाउंड प्यास और बेगन के भी विरुद होता है इसलिए अगर आप भोजन में बेगन या सालाद में कच्चे प्यास का सेवन करते हैं तो कम से कम 2-3 घंटे बाद ही दूद का सेवन करें इन दोनों के साथ दूद का मिश्रण होने से अलग-अलग तरह की स्किन एलर्जीस और त्वचा रोग होने की संभावना काफी जादा बढ़ जाती है मचली और नॉन्वेज ऐसा माना जाता है कि फिश याने की मचली खाने के बाद अगर दूद पी लिया जाए क्योंकि दूद अपने आप में कैल्शिम और प्रोटीन से भरपूर होता है और साथी मास मचली आदी में प्रोटीन की मातरा बहुत अधिक होती है मास और दूद दोनों ही काफी हैवी भी होते हैं जिसके कारण इन्हें एक साथ पचाने में हमारे पेट और आतों को जरुद से ज़ादा मेहनत करनी पड़ती है तुचा रोगों से ज़ादा इससे पाचन से जुड़े रोग होने की संभावना काफी बढ़ सकती है दूद में जब दही मिलाया जाता है तो दही दूद के साथ केमिकल रियक्शन करके उसे भी दही में बदल देता है और जब हम इन दोनों का ही साथ में या एक के बाद एक सेवन करते हैं तो ये प्रकरिया हमारे पेट में शुरू हो जाती है जिससे हमारे पाचन में गडबड़ी होने की संभावना काफी जादा बढ़ जाती है अब बात करते हैं दूद कब और कैसे पीना चाहिए आयरवेट के हिसाब से दूद पीने का सही समय रात कमाना जाता है दूद के अंदर ट्रिप्टोफिन नामक एमिनो एसिड होता है जो कि दिमाग और बॉड़ी को शांत करके अच्छी नीन लाने में मदद करता है रात भर के एक लंबे अंतराल में जब हम कुछ भी नहीं खाते तो हमारे शरीर में दूद का असर सबसे ज़ादा होता है और जो लोग रात को दूद पीते हैं उनका सुबह पेड भी खुल कर साफ होता है दिम में दूद पीने से इसमें मुझूद सभी न्यूट्रियंस हमें पूरी तरह नहीं मिल पाते रात में दूद का सेवन करते समय भोजन की मातरा को कम रखे और खाने के कम से कम दो गंटे बाद ही दूद का सेवन करें कैसे पीएं? अगर आपका वजन बड़ा हुआ है या सामान्य है तो गाय का दूद पीना सबसे बहतर होगा क्योंकि इसका असर हमारे दिमाग, हड्डियों, स्किन और बालों पर बहुत तेजी से दिखाई पड़ता है बहुत का दूद सामाने दूद के मुकाबले शरीर में कफ की मात्रा को बढ़ाता है और ये केवल वजन बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी होता है इसलिए हमेशा गाई का दूद पियें और गाई में अगर आप गीर गाई का A2 मिल्क अरेंज कर सकें तो ये दूद किसी अमरस से कम नहीं गीर गाई का दूद सबसे ज़्यादा हेल्दी, लो फैट, हाई एनरजी और बेहर शक्तिशाली होता है गीर गाई का दूद थोड़ा महंगा होता है क्योंकि इसके एक ही गलास में आम गाई के 5 गलास के दूद के बराबर शक्ति होती है और यह वजन घटाने के लिए भी काफी यूसफुल माना जाता है दूद कभी भी थंडा ना पिएं क्योंकि वैसे भी दूद के पचने की गती धीमी होती है और जब हम ठंडा दूद पीते हैं तो यह और जादा धीरे पचता है जिससे पेट में गैस बनना शुरू हो जाती है दूद को हमेशा या तो थोड़ा हलका गरम कर लें या सामान ये तापमान पर ही इसका सेवन करें दूद में मिठास के लिए शहद, देसी खान और मिश्री का ही इस्तमाल करें चीनी से मीठा किया गया दूद बिलकुल भी लापकारी नहीं होता क्योंकि चीनी दूद के पूरे पोशक तत्वों को नश्ट कर देती है और साथ ही हमें चीनी वाला दूद पचाने में भी काफी मुश्किल होती है दूद केवल बच्चों को ही नहीं हर उम्र के व्यक्ति को पीना चाहिए और हर बार दूद का सेवन करते समये आज के इस वीडियो में बताई गई सबी बातों का ध्यान जरूर रखें ताकि बेवज़ होने वाली परिशानियों से बचकर दूद का पूरा लाब उठाया जा सके अगर आपको शंका है कि आप जो दूद पी रहे हैं वो पूरी तरह शुद नहीं है या उसमें मिलावट है और आप दूद के असली लाब को नहीं ले पा रहे हैं तो इस विशय पर आगे आने वाले वीडियो में हम जानेंगे कि मिलावट वाले दूद की पहचान कैसे की जाती है और वो कौन-कौन सी चीज़े हैं जिने दूद में मिला कर लेने से इसका असर दुगना हो जाता है